Hello everyone, welcome to Apnasapnajrf and welcome to daily one question practice series for part B for upcoming CSIR NET Life Science December 2023। तो आज की इस वीडियो से हम स्टार्ट करने वाले हैं अपनी एक नई सीरीज को, जिसके अंदर हम डेली एक क्वेश्चन को प्रैक्टिस करेंगे फॉर पार्ट बी। तो पार्ट ए पर तो हमने अपनी जो सीरीज है डेली वन क्वेश्चन प्रैक्टिस की वो स्टार्ट की हुई है। पार्ट ए के लिए तो हमने स्टार्ट कर दी है, हम क्वेश्चन पढ़ भी रहे हैं, समझ रहे हैं, लेकिन आज की इस वीडियो से हम स्टार्ट करने वाले हैं daily one question practice series for part B, ठीक है। और आज से ही हम स्टार्ट करेंगे पार्ट सी के लिए भी, जिसकी आपको अलग से वीडियो मिल जाया करेंगी, ठीक है। तो दिन में ये तीन वीडियो तो आपको ज़रूर मिलेंगी, एक पार्ट ए के लिए डेली वन क्वेश्चन प्रैक्टिस, एक पार्ट बी के लिए डेली वन क्वेश्चन प्रैक्टिस और एक पार्ट सी के लिए डेली वन क्वेश्चन प्रैक्टिस, ठीक है। तो जैसे कि नाम से इंडिकेशन है, पार्ट ए के लिए हम पार्ट ए में जितने भी क्वेश्चन हैं उनको एक एक करके समझ रहे हैं। पार्ट बी के अंदर जो पार्ट बी के अंदर <laughs> क्वेश्चन आते हैं हमारे एग्जाम में उनको हम उठाकर डिस्कस करेंगे, और पार्ट सी के अंदर पार्ट सी के क्वेश्चन को जो थोड़े से डिटेल वे में होते हैं, थोड़े बड़े होते हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। तो आज की इस वीडियो से हम स्टार्ट करने वाले हैं पार्ट बी के लिए, ठीक है। तो आर यू एक्साइटेड? मुझे कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। चलिए देखते हैं अपना आज का पहला क्वेश्चन कौन सा है। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन है, जून 2021 शिफ्ट 1 का क्वेश्चन है, पार्ट बी का क्वेश्चन है। क्वेश्चन आईडी है, अ, 703029 और क्वेश्चन नंबर है 23, ठीक है। क्वेश्चन में दिया क्या है, Which one of the following mRNA is most likely to be exported out of the nucleus? यहाँ आपको चार mRNA के बारे में ऑप्शन दिए हुए हैं। आपसे पूछा है कि कौन सा mRNA है, इन चारों में से कौन सा mRNA है जो कि न्यूक्लियस से बाहर एक्सपोर्ट किया जाएगा, ठीक है। चलिए तो इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो ये है हमारा सेल, हमारे इस सेल के अंदर है न्यूक्लियस और न्यूक्लियस के अंदर होता है रेप्लिकेशन। न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, डीएनए होता है, और ये डीएनए क्या करता है, सबसे पहले रेप्लिकेशन करके अपने आप को डबल कर लेता है। साथ साथ यहाँ पर ये जो डीएनए डबल हुआ है, जब ये सेल डिवाइड करता है तो उस दौरान जो दो सेल बनते हैं उनमें इक्वल अमाउंट ऑफ डीएनए जा सके इसलिए रेप्लिकेशन करता है। लेकिन रेप्लिकेशन होने के बाद फिर यहाँ होती है ट्रांसक्रिप्शन, मतलब ये जो डीएनए हमारे पास है उससे बनता है एक आरएनए। तो ये डीएनए है और डीएनए से बनता है आरएनए। लेकिन ये आरएनए बना तो न्यूक्लियस में है, लेकिन इसको रहना न्यूक्लियस के अंदर नहीं है, क्योंकि आरएनए बना है ताकि आगे जाकर प्रोटीन बना सके। मतलब इस सेल के अंदर किसी प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है, तो वो प्रोटीन बनता है इस डीएनए के इस पार्ट से। तो पहले डीएनए का ये पार्ट, अ, मतलब आरएनए बनाता है और फिर ये आरएनए आता है बाहर, और बाहर आकर फिर ये आरएनए बनाता है प्रोटीन।
फिर ये बनाता है प्रोटीन। तो प्रोटीन के लिए जो मशीन है यानी जो राइबोसोम है वो केवल साइटोप्लाज्म में होते हैं, इसीलिए हमारे इस आरएनए को बाहर आना पड़ता है क्योंकि इसको प्रोटीन बनाना है और प्रोटीन बनाने के लिए जितनी भी चीज़ें हैं वो सब बाहर हैं, तो उसे न्यूक्लियस से बाहर आना पड़ेगा। यानी कि आरएनए फॉर्म तो होता है इन द न्यूक्लियस, लेकिन आगे जाकर प्रोटीन जब वो बनाता है तो बाहर आता है। लेकिन बाहर आने से पहले इसको बहुत अच्छे तरीके से तैयार किया जाता है, क्योंकि जब वो न्यूक्लियस में है तो न्यूक्लियस उसका घर है, सब उसके लिए फेवरेबल कंडीशन है, तो वहां पर कैसे भी रह सकता है। लेकिन जब उसको बाहर निकलना है, एक्सपोर्ट होना है न्यूक्लियस से, तो बहुत सारे चेंज उसके अंदर करने पड़ते हैं। और जब वो सारे चेंज हो जाते हैं, जब वो फुली मैच्योर हो जाता है, तब उसको हम बोलते हैं एमआरएनए। ठीक है, तो ये जो बना है this is pre mRNA, ये जो बना है इसे बोलते हैं प्री एमआरएनए। और जब ये कंप्लीट मैच्योर हो जाता है तब इसको बोलते हैं एमआरएनए, और फिर ये एमआरएनए बाहर निकल के प्रोटीन की फॉर्मेशन करता है। ठीक है, तो जो भी इसके अंदर हमें चेंज करने हैं वो सब यहीं पर करने होंगे, और जब ये एक्सपोर्ट होगा तो ये फुली मैच्योर होकर एक्सपोर्ट होता है। अच्छा, क्या क्या चेंज होते हैं चलिए मैं बता देती हूँ। तो यहाँ पर ये डीएनए है, डीएनए के इस पार्ट का हुआ है ट्रांसक्रिप्शन, उससे बना है एमआरएनए, इसको बोलते हैं प्राइमरी आरएनए या फिर इसको प्री आरएनए भी बोलते हैं, क्योंकि अभी ये मैच्योर नहीं हुआ है, इसमें बहुत सारी कमियां हैं, उनको सुधारना है, तब जाकर ये कहलाएगा एमआरएनए। ठीक है, तो होता क्या है कि इसमें फाइव प्राइम यूटीआर होता है, एक थ्री प्राइम यूटीआर होता है, यहाँ पर एक्सोन होते हैं और ये एक्सोन ही आगे जाकर प्रोटीन बनाते हैं। लेकिन एक्सोन के बीच में ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये इंट्रोन होते हैं, लेकिन इन इंट्रोन का कोई काम नहीं है। तो सबसे पहले तो ये जो एमआरएनए, ये जो प्राइमरी आरएनए है उसमें से ये इंट्रोन हटाया जाता है। साथ साथ यहाँ पर इसका जो फाइव प्राइम यूटीआर है और थ्री प्राइम यूटीआर है वहां पर भी चेंज किया जाता है। क्या चेंज होगा? फाइव फाइव प्राइम यूटीआर पर इसको एक कैप पहनाई जाती है इसके प्रोटेक्शन के लिए, ताकि यहाँ से कोई कट ना कर सके। तो यहाँ पर कैप पहनाई जाती है जिसको बोलते हैं फाइव प्राइम कैपिंग। ये फाइव प्राइम एंड है तो वहां पर कैप लग जाती है, इसको बोलते हैं फाइव प्राइम कैपिंग। थ्री प्राइम पर क्या होता है, पोली ए टेल लग जाती है, मतलब जो एडेनिन है वो बहुत सारे एडेनिन होते हैं, उनकी एक टेल यहाँ लग जाती है जिसको बोलते हैं पोली ए टेल। तो फाइव प्राइम पर five prime capping, three prime पर three prime poly A tail. तो दो चेंज तो ये हो गए। थर्ड चेंज ये हुआ है कि जो इंट्रोन है जिनका कोई काम नहीं है आगे, उनको भी हटा दिया जाता है। तो फाइव प्राइम कैपिंग हुई है, पोली ए टेल का एडिशन हुआ है और आरएनए की स्प्लाइसिंग हुई है। स्प्लाइसिंग का मतलब कट करना, तो इंट्रोन को कट करके हटा दिया जाता है। अब केवल यहाँ एक्सोन वाला पार्ट है, तो अब ये बन जाएगा एमआरएनए। अब ये क्या है, फुली मैच्योर एमआरएनए है जो कि एक्सपोर्ट के लिए तैयार है। अब इसको न्यूक्लियस से बाहर भेजा जा सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर भी देखो एक और डायग्राम लगा है, इसमें ये हमारे पास एक मैच्योर एमआरएनए है जो कंप्लीट फॉर्म हो गया है। अब अब कैसे फॉर्म हो गया है, यहाँ पर पोली ए टेल भी आ गई है, फाइव प्राइम पर यहाँ कैपिंग भी आ गई है, और ये सारे जो हैं ये क्या है, स्प्लाइज्ड एमआरएनए है, मतलब ये सारे क्या हैं, एक्सोन है, कोई भी इंट्रॉन नहीं है। तो ये क्या है, फुली मैच्योर एमआरएनए है। अब ये बन गया है, अब बारी है उसको बाहर एक्सपोर्ट करने की। फिर यहाँ पर ये जो पोर लगे होते हैं जिनको हम न्यूक्लियर पोर बोलते हैं, उनकी हेल्प से ये एमआरएनए बाहर आ जाता है, ठीक है। तो देखो हमसे पूछा क्या है क्वेश्चन में कि कौन सा एमआरएनए है जो न्यूक्लियस से एक्सपोर्ट किया जाएगा। तो पहली बात देखो, spliced RNA associated with the poly A binding and cap binding complex. Exactly ऐसा आरएनए जो स्प्लाइज्ड भी हो चुका है, मतलब उससे इंट्रोन भी हट गया है, साथ साथ वहां पर पोली ए की बाइंडिंग भी हो गई है थ्री प्राइम एंड पर, साथ साथ वहां पर कैप भी बाइंड हो गई है। तो अब ये क्या है, फुली मैच्योर एमआरएनए है, अब ये एक्सपोर्ट के लिए तैयार है। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन ही क्या हो गया, ऐसा ही हो गया है। लेकिन बाकी के भी देख लेते हैं, क्या पता कोई इससे भी ज़्यादा अच्छे से दिया गया हो, ठीक है। सेकंड में लिखा है कि misspliced RNA with multiple stop codon for degradation in the cytosol, मतलब कि ऐसा आरएनए जो कि मिस स्प्लाइज्ड है, मतलब ठीक से उसको स्प्लाइस नहीं किया गया है, इंट्रोन को अच्छे से नहीं हटाया गया है, ठीक है। साथ साथ उसके पास बहुत सारे स्टॉप कोडोन भी हैं। स्टॉप कोडोन क्या होते हैं, जो प्रोटीन की फॉर्मेशन को रोक देते हैं। ऐसे एमआरएनए को, मतलब ऐसे आरएनए को बाहर भेजा जाएगा ताकि वो साइटोसोल में डिग्रेड हो सके। तो ये स्टेटमेंट गलत है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो ऐसा आरएनए है वो बनता ही नहीं है, बनता भी है तो वो न्यूक्लियस के अंदर ही डिजनरेट हो जाएगा। ऐसे आरएनए को बाहर ही नहीं भेजा जाएगा क्योंकि इसमें देखो कितनी सारी कमियां हैं, तो वो बाहर ही नहीं जाएगा। तो ऐसा आरएनए एक्सपोर्ट नहीं होता है। Spliced RNA with the associated spliceosomal complex, मतलब कि ऐसा आरएनए है, देखो जैसे ये आरएनए है, इसमें यहाँ एक्सोन है, यहाँ इंट्रोन है, यहाँ एक्सोन है, यहाँ इंट्रोन है। तो इन इंट्रोन को हटाने के लिए यहाँ पर कुछ स्प्लाइसियोसोमल कॉम्प्लेक्स होते हैं जो यहाँ आकर बाइंड हो जाते हैं और इनको रिमूव कर देते हैं। तो देखो जब ये रिमूव हो जाएंगे तो ये कॉम्प्लेक्स भी हट जाएगा। अब अगर ये कॉम्प्लेक्स अभी भी लगा हुआ है तो इसका मतलब अभी भी वहाँ स्प्लाइसिंग चल रही है। तो ऐसा एमआरएनए जिस पर अभी भी ये कॉम्प्लेक्स लगे हुए हैं तो मतलब वो फुली मैच्योर नहीं हुआ है, तो ऐसे आरएनए को बाहर नहीं भेजा जा सकता। तो ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। लास्ट में लिखा है अनकैप्ड एंड अनस्प्लाइज्ड आरएनए, ऐसा आरएनए जिस पर कैप भी नहीं लगी है और उसके इंट्रोन भी नहीं हटे हैं, तो उसको भी बाहर नहीं भेजा जाएगा, तो ये भी गलत हो जाएगा। यानी ये तीनों ही गलत हैं। कौन सा आरएनए बाहर जाएगा, जो कि स्प्लाइज्ड भी है, जिसके पास पोली ए बाइंडिंग साइट भी है, जिसके पास कैप बाइंडिंग कॉम्प्लेक्स भी है, मतलब सब कुछ वो प्रिपेयर हो गया है, मेच्योर हो गया है, तो उसे फिर बाहर निकाला जाएगा। यानी first option will be the right answer for this question, ठीक है। तो क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया है। अभी भी किसी भी पॉइंट में अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ में। Till then bye bye, take care.